नमस्कार दोस्तों वो कहते हैं ना सिमटते जा रही हैं दिलों और जजबातों के रिष्टे सिमटते जा रही हैं दिलों और जजबातों के रिष्टे यहां सोदे करने में जो माईर है वही दनवान है नमस्कार दोस्तो आपका अपने यूट्यूब चेनल जिके वाई परदीप सर में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है दोस्तो आपके जो like, share और comment आ रहे हैं उसका हम तहदिल से धन्यवाद करते हैं दोस्तो आज आपके सामने मैं test series लेकर आया हूँ बहुत से friends के comment आ रहे थे कि sir आप इन test series के answer क्यों नहीं डालते बच्चो इस test series के answer पिछली video में छिपे होते हैं और उस पिछली video का link हम description box में दे देंगे और वो video देखने के बाद आपका कोई भी question नहीं बचेगा दोस्तो आज की जो हमारी test series रहेगी वो सबसे important है stadium से related और गुर्दवारों से related हमारी test series रहेगी सबसे पहले दोस्तो simple सी बात आती है बीम सिंग stadium कहा है आपको बताने है दोस्तो बीम सिंग stadium कहा है आपको बताने है दोस्तो बीम सिंग stadium कहा है नमबर नेक्स्ट बताना है दोस्तो नहार सिंग स्टेडियम कौन सा स्टेडियम दोस्तो नहार सिंग स्टेडियम बहुत इंपोर्टेंट बात है दोस्तो कौन सा स्टेडियम पूछा दा नहार सिंग स्टेडियम कहां पर है दोस्तो तीसरा कोशिन आपको बताना है अरजुन स स्टेडियम बताना है और चोथा दोस्तो आपको बताना है महावीर स्टेडियम कहां पर रहेगा महावीर स्टेडियम बहुत इंपोर्टेंट है दोस्तो महावीर स्टेडियम कहां पर रहेगा पांचवा सबसे इंपोर्टेंट है दोस्तो आपको बताना है महावीर स्टेडिय है चटा कोश्चन रहेगा दोस्तो सहीद भगत सिंग खेल स्टेडियम कहां पर है आपको बताना है दोस्तो चटा कोश्चन क्या बताना है चटा कोश्चन रहेगा सहीद भगत सिंग खेल स्टेडियम कहां पर है और दोस्तो साथवा कोश्चन रहेगा वो इंपोर्टेंट है आपको बताना है देवी लाल स्टेडियम कहां पर है, कौन सा स्टेडियम दोस्तों, देवी लाल स्टेडियम आपको बताना है दोस्तों, दो जगे हैं, दोनों जगे आपको बताना है कि देवी लाल स्टेडियम कहां पर रहेगा, Number 8 वहाँ question रहेगा दोस्तो नेहरू stadium कहा पर है कौन सा stadium पुछ है दोस्तो नेहरू stadium कहा पर है और 9 वहाँ question रहेगा दोस्तो बहुत important है हुड़ा complex हुड़ा complex खेल stadium कहा पर रहेगा आपको बताना है और जो दोस्तो अपना सबसे important दस वहां question रहेगा हरियाना राजे खेल परीसर स्टेडियम आपको वताना है दोस्तो अरियाना राजे खेल परीसर स्टेडियम कहां पर रहेगा और दोस्तो अपना स्क्रिन सोट ले सकते हो अरियाना राजे खेल परीसर कहां पर रहेगा और दोस्तो अमारा जो आज का 11 question होगा वो और ज़्यादा important हो जाता है दोस्तो 11 question रहेगा special sports training center special sports training center कहां पर है special sports training center कहां पर है और दोस्तो 12 question रहेगा वो और ज़्यादा important हो जाएगा और जो आज का 12 question रहेगा दोस्तो अरावली गॉल्फ मेदान कहां पर है अरावली गॉल्फ मेदान कहां पर है तेरों question रहेगा दोस्तो built खेल stadium built बलालपूर यानि बलालपूर foot wall खेल stadium कहां पर रहेगा चवद्रों question रहेगा दोस्तो राव तुला राम खेल stadium कहां पर है दोस्तो अब मैं 6 question गुर्दवारों से related डालूँगा आपको वताने है कि गुर्दवारे कहां पर रहेंगे दोस्तो जो हमारा पंद्रों question रहेगा वो रहेगा कि राजगाट गुर्दवारा कहां पर है पंद्रों question रहेगा दोस्तो कौन सा गुर्दवारा राजगाट गुर्दवारा कहां पर है दोस्तो आप screen source लेके आप इसके answer हमें देना comment box में और दोस्तो हमारा सोलुआ कोश्चन रहेगा गुर्दवारों से रिलेक्टिड वो और भी ज़्यादा इंपोर्टेंट हो जाएगा और हमारा जो 16 कोशन रहेगा वो रहेगा मंजी साहीब गुर्दवारा कौन सा गुर्दवारा मंजी साहीब गुर्दवारा कहां पर रहेगा 17 कोशन रहेगा दोस्तो नीम्ब साहीब कौन सा गुर्दवारा दोस्तो नीम्ब साहीब गुर्दवारा कहां पर रहेगा आपको बताना है और दोस्तो 18 कोश्चन रहेगा हमारा गुर्दवारा कपाल मोचन कहां पर रहेगा और दोस्तो 19 कोश्चन बताना है आपको गुर्दवारा कपाल मोचन किस गुरू से संबन दित था आपको दोस्तों गुरु का नाम बताना है कि गुर्दुआरा कपाल मोचन किस गुरु से सम्मंदित था और जो हमारा 20.000 कोशन रहेगा दोस्तों आपको बताना है गुर्दुआरा लाखन माजरा कहां पर है。 दोस्तों इन सभी question के comment आपको हमें इसके answer आपको description box में video मिल जाएगी वो check कर लेना और इनके जो भी important है question के answer आपको हमें comment box में देने होगे और दोस्तों मेरा वादा है गुर्दवारों से और जो stadium से इस series से बाहर आपको कोई भी question देखने को नहीं मिलेगा इस video को ज्यादा से ज्यादा like कीजिए ज्यादा से ज्यादा share कीजिए और दोस्तों ज्यादा से ज्यादा हमें comment करके बताए कि ये test series आपको कैसी लगी दनेवाद दोस्तों जै हिन जै भारत